प्रस्क्राइब और मोल वीडियो जेहिन साथियो मैं दिल्ली से अलका लांबा आप सभी से निवेदन आज का इंडियन एक्स्पेस निउस्पेपर मैं आपको दिखा गेती हूं जिनके घर में आता है बहुत बैतर है पहला पेज है ज्यादा मेहनत करने की जूत नहीं और पह बहुत रहेगा मैं आपको दिखाती हूं आज की इंडियन एक्सपेस में क्या है यह आज का इंडियन एक्सपेस निउस है फ्रंट की खबर है बैड लोंस 80% of right of of indicate came in last five years बैड लोंस 80% of right of in decades came in last five years और यहीं पर दूसरी की खबर आप पढ़िये supreme court to parties supreme court to political parties submit bond details to election commission अब इंडियन एक्सपेस की आज की फ्रंट की इस खबर का इस खबर से क्या लेंदेन है मैं आपको यह अभी बताती हूं बिल्कुल अब आपने देखा इन दोनों खबरों का दस सालों में पिछले दस सालों में इतना कर्ज माफ नहीं हुआ जितने मात्र पिछले पांच सालों में बैंकों का जो कर्ज लिया गया था यह कर्ज किसान गरीब आदमी ने किसी स्टार्ट अप में बेरोजगार और केंदर की मोधी सरकार ने उनसे कर्द वापस लेने की बज़ाए भागने में मदद तुकी की साथ में उनका 80% कर्द माफ कर दिया है जबकि बार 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 बैंकों से कहा जा रहा है कि ये जो डिफॉल्टर्स हैं कौन लोग बैंकों से 10 लाक करोड लेकर भागे हैं उनकी जानकारी देश को मिलने चाही है लेकिन मोधी सरकार ने फैसला किया है कि बैंक डिफॉल्टर्स जिन्होंने करद लिया डुबो दिया वापिस नहीं दिया उनकी जानकारी भारत सरकार देश को नहीं देगी उनके नाम चुपाए जा रहे वुश चुपा जाelin है क्यों चु गुपत रखाएगा यह नियम और कानून भार्त की मोधी सरकार लेका रही कि किस रहें कि कितना ख़ङ Lakप फन दिया है कौन से कौन सी apart को दिया है कौन सी कंपनी ने दिया इसको गुपत रखएगा क्यों आसे प्रण की we वो माफ कर दिया है छोड़ दिया है उन्हें वसुली करने की बजाए और दूसरी तरफ यहां पर जो बॉंड आते हैं उसकी भी जानकारी नहीं देरी दोनों का खुलासा होतो है आपको पता लग जाएगा जिस पे मुझे यकीन है कि जो ये बैंकों का पैसा लेकर भागे हैं वो ही लोग इन्हें पैसा चुनावों में बॉंड के रूप में देख रहे हैं सुप्रिम कोट ने कहा है कि कतिस मई तक इसी महीने के अन तक हर पुलिटिकल पार्टी को इलेक्टरॉल बॉंड जो है जिक किस कमपनी ने कितना पैसा किस पार्टी को दिया इसका खुलासा कर 2009 और 10 में 25 करोड 2010 और 11 में 23 करोड 20 करोड 32 करोड और यहां पर आप देखिए 42 करोड यह UPA की सरकार थी जब बैंकों के कर्ज जो हैं जो लिये हुए थे डूब गए और जिने भारत सरकार ने RBI के तुरू इन बैंकों को पैसा देकर इनके कर्जों को जो माफ के लिकिन आप जैसे मोधी सरकार आती है 2014 और 15 में 58,000 करोड के करीब 15 और 16 में 70,000 करोड 16,000 करोड 16,000 करोड यह जो 2014 से आप 19 तक देख रहे हैं यह सारी कर्ज माफी जो है 80% कर्ज भी माफी जो है वसूल करने की बजाए यह केंदर की मोधी सरकार ने जो है वो इनके नाम नहीं जाहिर कर रहे है कौन लोग है जिन्होंने कर्ज लिया कौन लोग है कितना कर्ज लिया क्यों वापसी नहीं लिजारी क्यों माफ करके इनको इसी में लिखा हुए कि BJP को 210 करोड मात्र 2017-18 में इलेक्टरोल बॉन्ट के माध्यम से 210 करोड मिला है लेकिन भाजपा कहती है ये 210 करोड जो इलेक्टरोल बॉन्ट से हमें मिला है हम उसकी जानकारी नहीं दे सकते हैं मात्र इलेक्टरोल बॉन्ट से लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं आया 210 ये दो इलेक्टरोल बॉन्ट से आया जिसकी जानकारी ये देश को नहीं देना चाहरे लेकिन सुप्री कोड ने डंडा कर दिया है आगे आप पढ़ेंगे तो बीजेपी के इन 2016-17 आउट ओफ टोटल कंट्रिबुशन 2016-17 में भाजपा को कितना मिलता है 997 करोड रुप्यार वहीं आपको कॉंग्रेस का भी मैं आपको दिखाना चाहूँगी ये कॉंग्रेस का है 2016-17 में भाजपा को 900 करोड लगबग लगबग 1000 करोड मिलता है तो वहीं जो है 16 और 17 में कॉंग्रेस को मिलता है कॉंग्रेस को मिलता है 160 के करीब 1000 करोड 16-17 में केंदर में सत्ता में बैटी मोधी सरकार को मिलता है और 166 करोड जो है वो कॉंग्रेस को मिलता है और सबसे बाड़ी interesting बात जो भाज़पा बताती है कि 2016 सहत्रह में इन्हें 1000 करोड के करीब जो है वो पैसा मिला था मैं आपको दिखा दियों किफाद फण मिला था उसमें से 529 करोड जो है वो declared small contribution यानि कि 526 जो है इतना चोटा-चोटा पैसा था जिसका जो है दो हजार एक हजार 529 करोड कैश मिला है जिसमें से जो है इनका कहना है कि हमें इलेक्टरोल बॉंड से जो है वो 210 करोड मिला है यह दोनों खबरे 80% बैड लोन सारी कहानी समझ आ गई न खाऊंगा न खाने दूंगा लेकिन आज की इंडियन एक्सप्रेस की फ्रंट की दो खबरे साफ जाहिर कर देती है कि पिछले 5 सालों में बैंकों का 80% कर्ज केंदर की मोधी सरकार ने पूंजी पतियों का माफ कर दे और एक और हरानी की खबर इसी मे लिखी हुई है कि लिखा है कि अनफोर्चुनेटली बैंक लोन डिफॉल्टर इस स्टिल अस्विल ओफेंस अगर बैंकों का पैसा लेकर कोई पूंजी पति भागा है तो वह सिविल ओफेंस क्रिमिनल ओफेंस नहीं है लेकिन वहीं आप अगर किसानों के कर्ज को जो कुझी पति डिफॉल्टर है वो उनकी नज़र में क्रिमिनल नहीं है लेकिन किसान अगर कर्स लेकर डूप जाता है तो वह क्रिमिनल ओफेंस है उसमें उसकी गुरफ़तारी करके उसे जेल भेजा जाता है लेकिन यहां पर इस डिफॉल्टर का नाम तक नहीं बताया ज यहाइन की 2वा करोड रुपया जो हमारा करदाताूं का था इन बैंकों में डालने की बात के कि बैंक डूब रहे हैं थोड़ा सोने मदद मिलीगी 2वा करोड लेकिन आज की हवी के छिए कि वो जो दो करोड था भी वो भी उठके मु में जीरा थाबित हुआ है और यह लाग करोड पर पोच चुका है, मैं नहीं कह रही है RBI की रिपोर्ट कह रही है RBI की रिपोर्ट की हवाले से Indian Express ने आज की स्टोरी की है कि अरुजेतली जी आपके 2 लाग करोड रुपए भी जो करदाताओं के जो सरकार के थे वो बैंकों में डाले ने आप सभी सकाऊंगी दबाब बनाईए कि बैंकों में जिन्होंने कर्ज लिये जो डिफॉल्टर थे उनके नाम के इंदर सरकार मोधी सरकार क्यों छुपारे और वही पर इलेक्टरल बॉंड के माध्यम से जो मोटा चुनावी चंदा भाजपा ले रही है उसे भी क्यों चुपा रही है इन दोनों चीजों का देश हित में आना बेहद जुरूरी है और इन चुनावों में ही इसका सामने आना इसलिए जुरूरी है ताकि इस देश के साथ धोखा ना हो सके ये देश जान सके कि वो बैंक डिफौर्टर करोड़ रुपय का चूना लगा के देश को जो भागे उनके नाम क्या है और इलेक्टरोवन के माद्यम से जिसने बीजेपी को 210 करोर 1000 करोड मिला है कुल उसमें से 210 करोड मात्र इलेक्टरोवन के माद्यम से मिला है Supreme Court ने आज कहा है कि आपको बताना होगा आपको भाजपा और सरकार को और दूसरी political party को भी बताना होगा कि 31 मई तक आपको किस पुझी पती ने इलेक्टर बॉन्ड के माधियम से किस party को कितना चुनावी चंदा दिया और साथ में bank defaulter की भी ये list जारी की जानी चाहिए मैं आप सभी से कहूंगी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए Indian Express English का newspaper है मुझे मालूम है हमारा 80% भारत गाउं में बसता है और हमारी दिली में भी अगर बात करें बहुत लोग मजदूर है काम करने वाले हैं ताकि आप इन पे प्रशन इन से ना पूछ पाए मैं सबसे कहूंगी Indian Express की अख़बार में आया है हो सकता है दूसरी अख़बारों में भी आपको मिल जाए पढ़िए उसे Facebook, Social Media, WhatsApp पे चापिए क्योंकि ये report RBI Reserve Bank of India की है जिसे Indian Express दूसरी अख़बारों ने चापा है और एक दो ख़बरें दوبारां आपसे विधा लेने से पहले क्योंकि आज मुझे अपनी विधान सभा में जाना है आज मैं लोगों के बीच में रहूंगी और इन सब चीजों के बारे में बताऊंगी क्योंकि लोग वोट करें उससे पहले उनके सामने ये चीजों का आना जरूरी ह पहली खबर 80% bet loan write-offs in decade came in last five years यानि कि 80% डूबा कर्ज पुंजी पती जो लेकर भाग गए हैं उसे केंदर सरकार ने उसमें से 80% मातर पिछले पान सालों में माफ किया है and Supreme Court to Parties, Political Party Submit Bond Detail यानि कि किस पुंजी पती ने बैंक को चूना लगा कर आपको यहाँ पर उस काले धन को आपने उनको पहले बैंकों से पैसा दिया, वो बैंक से पैसा लेकर भाग गए, आपने भाग ने दिया और फिर वही पुंजी पती आपको बीजेपी को 210 करोड रुपया जो है फंट देते हैं लेक्टर बॉंड के माधियम से और दोनों में आप इनकी जानकारी को मोधी सरकार क्यों गुप्त रखना चाहती है सिरफ एक बड़ा प्रश्न है आप पूछिए कि क्यों जिन डिफ लोगों ने पुंजी पतियों ने बैंकों से कर्ज लिया उनके नाम क्यों जाहिर नहीं होने चाहिए कि वो कौन है कितना कर्ज लिया है वो कहां पर है कितनी वाप्स इसका क्यों नहीं जानकारी और क्यों जानकारी ना हो कि political party को कौन पूंजी पती आज electoral bond के माध्यम से जो है मूटरा चुनावी चंदा दे रहे हैं और इन दोनों जानकरियों को क्यों गुपत रखा जा रहा है किसे अंधेरे में रखा जा रहा है मैं ये चाहूंगी आप इस दोनों clipping के साथ जरूर पूछिएगा क्योंकि ये समय पूछने का है ये समय जवाब लेने का है ताकि हम फिर से धोखा ना कहा पाएं ये देश कंगाल होने से बचा पाएं आप सभी को मेरी शुब कामनाई जैहिन जैभाद